हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Axis Nifty next 50 index fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले छः महीने, एक साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनबी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले तीन महीने, छः महीने या फिर एक साल में आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें Axis Nifty next 50 index fund direct growth के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। बात करते हैं Axis Nifty next 50 index fund direct growth. ये एक अदर म्यूचुअल फंड है जो कि इंडेक्स कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले छः महीने में रिटर्न दिया है वो चौंतीस पॉइंट दो सात परसेंट का रिटर्न है। एक साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो एक साल में जो इसने रिटर्न दिया है वो रिटर्न है इकसठ पॉइंट चार एक परसेंट का। और अगर इन एनुअल रिटर्न इनका देखें तो एनुअल रिटर्न है पच्चीस पॉइंट तीन चार परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी मैंने आपके साथ रिटर्न डिस्कस किया छः महीने या फिर एक साल का, ये इनका वन टाइम का रिटर्न है, यानी कि एक बार में आप कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू INVESTMENT करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या रिटर्न मिलेगा ये चीज़ इसी वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। अब हम लोग एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है सत्रह रुपया तिरपन पैसा। रेटिंग की बात करें तो इसको किसी प्रकार का रेटिंग नहीं मिला हुआ है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है दो सौ चवालीस करोड़ का। अब बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना INVESTMENT स्टार्ट नहीं किया है और स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो आपको कुछ रिवार्ड्स देखने को मिलेगा और आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड में पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो तीन महीने में आपका पैसा जमा होता पंद्रह हज़ार, आपको मिलता पंद्रह हज़ार तीन सौ पचपन रुपया, यानी कि तीन महीने में जो आपको एसआईपी के थ्रू रिटर्न मिलता वो दो परसेंट के आसपास रिटर्न मिलता। छः महीने की बात करते हैं तो छः महीने में आपका पैसा जमा होता तीस हज़ार, आपको मिलता तैंतीस हज़ार एक सौ अड़तीस रुपया, यानी कि करीब छः महीने में आपको एसआईपी के थ्रू दस परसेंट के आसपास रिटर्न मिलता। और अगर एक साल की बात करते हैं तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता अठहत्तर हज़ार छत्तीस रुपया, यानी कि एक साल में आपको एसआईपी के थ्रू करीब तीस परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिलता।
अब बात करते हैं, अगर आप इस म्यूचुअल फंड में एक बार में एक लाख रुपए जमा किए होते तो तीन महीने पे आपका एक लाख रुपया एक लाख तीन हज़ार तीन सौ बारह रुपया होता, छः महीने पे आपका एक लाख रुपया एक लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपया होता और एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख इकसठ हज़ार चार सौ दस रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल पचास स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन स्टॉक और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करते हैं तो पहला नाम आता है Bharat electronics limited capital goods, Torrent limited service, Hindustan aeronautic limited capital goods, Tata power company limited energy, power finance corporation limited financial, REC limited financial, Siemens limited capital goods, Vedanta limited metal and mining, InterGlobe aviation limited service, Indian oil corporation limited energy के क्षेत्र में है। अगर हम लोग इसकी होल्डिंग एनालिसिस को देखें तो इक्विटी पे है निन्यानवे पॉइंट पाँच परसेंट, डेप्ट पे है जीरो पॉइंट नौ परसेंट और कैश पे है माइनस जीरो पॉइंट चार परसेंट। अब इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन को अगर देखें तो फाइनेंशियल पे उन्नीस पॉइंट तीन, कैपिटल गुड्स पे अठारह पॉइंट पाँच, अदर्स पे पंद्रह पॉइंट दो, सर्विस पे चौदह पॉइंट एक, एनर्जी पे ग्यारह पॉइंट तीन, कंज्यूमर स्टेप्स पे नौ पॉइंट नौ, कंस्ट्रक्शन पे छः पॉइंट एक और ऑटोमोबाइल पे है पाँच पॉइंट छः परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की अगर बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो छब्बीस पॉइंट छः पाँच और पीवी रेशियो चार पॉइंट छः सात। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम आपको एक सौ रुपये का करना होगा और अगर आप एसआईपी के थ्रू अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप एक सौ रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें Axis Nifty next fifty index fund के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग Axis Nifty next fifty index fund का फंड रिटर्न देखते हैं, जो कि तीन महीने पे पंद्रह पॉइंट एक का, छः महीने पे तीस पॉइंट तीन, एक साल में साठ पॉइंट छः और एनुअल है चौहत्तर पॉइंट छः का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि अदर इंडेक्स म्यूचुअल फंड का एक साल में सैंतीस पॉइंट एक का है। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रिटर्न आपको निकाल करके दिया है। तो अगर आप एक इंडेक्स म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो फिर आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। अगर इसके आसपास आपको सिमिलर फंड्स देखना हो तो इसके आसपास तीन अच्छा सिमिलर इंडेक्स म्यूचुअल फंड है। एक तो है UTI Nifty 200 momentum 30 index fund direct growth, दूसरा है Kotak Nifty next 50 index fund direct growth and तीसरा है SBI Nifty next 50 index fund direct growth. तो आप ये तीन इंडेक्स म्यूचुअल फंड्स को भी ट्राई कर सकते हैं जो कि आज के डेट में काफ़ी बेस्ट है।
इनकी expenses ratio की बात करते हैं तो इनका expense ratio zero point two three percent का है। एग्जिट लोड नील है, index fund का जो एग्जिट लोड रहता है वो नील ही रहता है। स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं, एग्जिट लोड नील करने का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि आप अपना पैसा यहाँ से किसी भी टाइम निकाल सकते हैं बिना कोई चार्जेस के। स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर पंद्रह नहीं बीस परसेंट का आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। और अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर आपका एक लाख प्लस का रिटर्न बनता है तो फिर दस नहीं, अब आपको साढ़े बारह परसेंट का रिटर्न यहाँ पे देना पड़ेगा। तो आप बोलेंगे यहाँ पंद्रह और दस लिखा हुआ है, जी नहीं, ये बजट से पहले था, बजट के बाद जो है घोषणा हो चुकी है, कुछ दिन में ये अपडेट हो जाएगा। इसके हम लोग fund house and investment objects की बात करते हैं तो Axis mutual fund total asset पे इंडिया पे नंबर सात पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है दो लाख बिरानवे हज़ार तीन सौ चौदह करोड़ का। बात करते हैं Axis Nifty next fifty index fund direct growth. ये एक अदर mutual fund है जो कि लॉन्च किया गया है एक्सिस म्यूचुअल फंड की तरफ से। जिनेश गोपानी अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है दो लाख बिरानवे हज़ार तीन सौ चौदह करोड़ का और लेटेस्ट में भी है सत्तर रुपया तिरपन पैसा। बात करते हैं Axis Nifty next fifty index fund direct growth. ये एक काफ़ी हाई रिस्क mutual fund है। इसमें मिनिमम एस I P amount एक सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम एक सौ रुपये का सेट किया गया है। इसकी फंड बेंचमार्क की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका फंड बेंचमार्क है Nifty next fifty total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Axis Nifty next fifty index fund के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।